आपनों हार्दीग स्वागत छे भगवत गीता रोजी रोज ना विशेष कारेक्रम विजो अध्याई याने भगवत गीतानो शांख्य योग औने तेमा गीता दर्शन आ विशेश कारेक्रमा प्रतैयार करेशे स्वामी विधित आत्मानंद जीना उस्तक्ने आधारे। दूर थवाती ते युद्ध करवाना माटे तैयार थे जयाए। आ आंतरिक प्रतिबंद छे शोक औन मोह। भगवत गीता आ प्रतिबंद दूर करनारो ग्रंत छे। शोक औन मोह। रूपी प्रतिबंद दूर ततानी साथेज मनुष्यनों मुळ भुद स्वभाव। एनी शोक मां संजय अर्जुन नी परिष्थितीनों वर्णन करता कहेचे कि आ प्रमाने करुणा थी व्याप्त थयेला आसु भरेली व्याकुल आखवाला विशाद ग्रस्त अर्जुन ने श्रीकृष्णाय आ वाक्या कहेचे। अर्जुन नों मन अत्यंत दया थी करुणा थी करूपा थी छवाई गयो छे। तेनी आखोमा आसु भराया छे। ते बराबर जोई शक्त न थी अर्जुन नों विशाद आमा देखाई छे। पड़ा वा विशाद करी रहेला रडता अर्जुन नी भगवाने उपेक्षा यह पहत्वनी वाद छे। अर्जुन ने कहुँ क्यों युद्ध नहीं करूं त्यारे भगवा ने तो कहूं होत टारे युद्ध न करवोई तो मारे सूँं चाला आपर बनने पाछा जाता जीगे। तो बगवत गीता नों उपदेश न थायोकोई परन्तु भगवाने त सुदन इटले मधू नामना राक्षस नो शत्रू नो सम्हार करना रहा नाम जेनू सुचन करेचे वह स्वभावज भगवान अत्यारे व्यक्त करी रहा छे अनने तेधी पहला तो ते अर्जुन ने शत्रू नाश करवानिक सला आपे छे अनने कहे छे कि हे अर्जुन अब इजा अध्याय ना बीजा स्लोप मा छे ये कहे छे कि हे अर्जुन अवा विशम भई जन्मावनारा स्थान मा तारामा आवी मलीनता क्या थी आवी गई आतो आर्याने शोबे तेव नथी के स्वर्गने प्राप्त करावनारू पण नथी एटलुज नहीं एतो अपकिर्थी करावनारू छे हे अर्जुन अत्यारे आ विशम कटो कटी बरी परिश्थिती मा तारा रुदवी मा आवो विशाद तमस आ प्रकारनों मोह क्यां थी छबाई गयो हे अर्जुन आर्या लोकोने छाजे तेवो आ निरिनाई नथी आर्यो एटले विचार शिल पुरूशो जीवनमा जे पोतानू श्रे के कल्यानी चेशे जे मुमुक्षुओ छे जे ओपन करम त्याग नो निश्क्रियतानों मार्ग न अपनावे धनुष्या अने बाण एक्षत्री अने माटे पुरुशार्थ नू साधन छे अने अर्जुने ए साधन्यो ज त्याग करी दिदो छे पुरुशार्थ ना साधन्यो जो कोई त्याग करी दे तो ते श्रेहिनी प्राप्ति के विरित करी शके मुमुक्षु करवानों त्याग न करे। फरिती साम्दों मुमुक्षु कर्मनों त्याग न करे। स्वधर्मनों त्याग करवाने माटे तैयार थाइ गयो छे, एनो अर्थ यो थाइो घयो, कि तानने मुक्ष निच्छा नन थी बले, पणशू तानने स्वधर्मनी पण इच्छा नन थी, तुख्शत्री यचे, धर्मनों रक्षण करवू ए तारो धर्म छे, तारे तो प्रिति रम युद्ध थी विमूख रेवानों तारो जे निरिना इचे ते तने किर्ति तो नहीं प्रिति रम युद्ध थी विमूख रेवाती तो तारो कोई पुरुशार्थ सिद्ध नहीं करी शके न माटे सिक्रिश्न काये चे के माटे हे पार्थ तु कायर नबन आतने चाजतू नती रुदैनी निर्दुरुबळ ता छोड़ी दे परंतप तु उभो था युद्ध ने माटे तत्पर था आचे त्रीजा स्लोक निवात ये पार्थ तु तो परंतप छे तारा नाम मात्रती शत्रुव ध्रुजे चे तारा रुदैमा आजे जे दुर्बळत आवी चे एक शुद्र छे धर्म अधर्मनों विवेक न करवाने कारणे तारामा दुर्बळत आवी चे आतो अत्यंत अल्प छे माटे तेनों त्याग करी ने युद्ध ने माटे तु तत्पर था ये उश्री कृष्ण अर्जुन ने कहे चे पृत्तिष्ठत नागरत हुआ उपनिशत कहे चे के अवी विवेक माती जागरत थाओ विवेक करो विचार करो के मनुष्य जीवन शाम माटे चे जीवननु धेशू छे एद्येई कया साधन्ती केवी रिते प्राप्त करी शकाए प्रश्ण एछे के जानवू केवी रिते प्राप्य वराननी वोधत आउपनिशत आगल कहे चे के श्रेष्ठ पुरुषो ग्नानी महात्मावो नी पासे जैने जीवनने विशे जानो और विद्या के अगनाननी निंद्रा माती अनाधी कारती आपने सुतेला चीए ए सुशुक्ती माती जाग्रत थवू जोईए गुरुने पासे जैने जनान मेळू जोईए अर्जुन पनावो अगनान निद्रा माती सुतेलो जीव छे भगवान श्रीकृष्णे ना गुरु छे श्रीकृष्णे ना अर्जुन वच्चे ना समवाद रुपी भगवत गीता खरेकर बहु विलक्षन छे अर्जुन शोक करी रहो छे भगवान शोकती अस्पस्ट छे अन्य बन्ने एककज रत पर बैठेला छे आवा एककज व्रुक्ष पर बैठेला बे पक्षिन वर्णन मुंडक श्रुती कही रित करे छे ते कहे छे कि हम्मेशा साथे रहना रा समान आख्या वाळा सुन्दर आखो वाळा सुन्दर पांखो वाळा बे पक्षी एक व्रुक्ष ने आश्रित छे एमाती एक पक्षी व्रुक्ष ना स्वादिष्ट फड़ो खाई छे ज्यारे बिजू फड़ न खाई ने मात्र जो पक्षी खरेकर एक बिजाती भिन जुदा अलग नती एक पक्षी जीव चे बिजु इश्वर छे बनने समान चे रे समान नहीं तत्वनी द्रष्टिय तो बनने और भिन्न चे एक कज छे चता बे जुदा पक्षी हो इते हो आपणने भ्रह्म थाई रहो चे शुरुती आ द्रिष्टांत द्वारा समझावे चे के जीवन मा आपन चैतनो अनुभव थत्तो हो यह उजणाई चे अपने मानिये चे के इश्वर माराती जुदो चे माराती दूर चे क्यांक बीजे बेटेलो सुतेलो चे आप भ्रह्म चे शरीर रूपी एक व्रुक्ष पर जीवन इश्वर नामना बनने पक्षी साथेज रहला चे इश्वर ने आजरी मा इश्वर ना अनुग्रहती जीव शरीर मा होई छे। ते वास्तव मा तो नारायन छे। अने स्वयम नारायन पोताने असहाय दीन हीन दरिद्र अने नर दरिद्र नर माने छे। आज वस्तु कठोप निश्वद मा के विरितर केवाई छे। एक रुदई गुवा मा जाने के बे चेतन रहेला छे। जीव न इश्वर। अब अन्ने एकज वात छे। तेमना मा क्यारे कोई भेद के अंतर न थी छता। अगनान अने तेमाती जन्मेला भ्रह्म ने कार्णे जीव उताने इश्वर्थी भिन्न माने छे। जीवन मा अनेक प्रकार ना शोक न अनुभाव आपने करता हो येशके। आपने मानता हो ये छे कि आपने आजुबाजुना लोकों ने संजोगो आपने दुखी करे छे। के नारायन नी साथे एकज व्रुक्ष पर भेठेलू नर पक्षी मोहीत थैने लाचारी अनुभवतु शोक करे छे। करे-कर तो नारायन अज पोताने नर मानी ले छे। आ मोहज येना सोक नुकारण छे। नर अर्जुन अने नारायन श्रीक्रिष्ण आपने एकज छे। अने छता रथ उपर अर्जुन शोक अग्रस्त छे अने भगवान शोक मुक्त छे। तो मित्रो विजा अध्याई ना पहला त्रहन चार स्लोग दर्म्यान मां आपने आ परिस्तितीने समझवानू गीतानू दर्शन आज आपने करिए। भगवद गीता रोजे रोजना कारेक्रम्मा आज दर्शन मां आवतिकाले आपने आगल वदीशू अमारी सातेरे जो अमारा सहकार आप मानता ले जो यहनों लाब लेता ले जो कारण के आवार लखी छे कही छे खुद श्रीक्रिष्ण आए। आजे अहीं जविराब अपना मित्र नरेश कापडिया नरजा आपसो आवतिकाले इती आगल वदीशू जैसी क्रिश्ण